मेरे प्यारे अन्नदाताओं, VP COW LOVER चैनल की तरफ से आप सभी के चरणों में नमस्कार और VP COW LOVER चैनल पर आप सभी लोगों का दिल से स्वागत है। मेरे प्यारे साथियों, आज का टॉपिक है कि गाय का दूध अचानक कम हो गया या गाय का दूध बढ़ ही नहीं रहा किसी तरीक़ा से। हम हर प्रयास कर रहे हैं, कैल्शियम भी खिला दिए उन्हें, एक से एक बढ़िया मैंने बाटा भी खिला दिया है, राता हरा चारा भी दे रहे हैं, लेकिन गाय का दूध नहीं बढ़ रहा है। तो आज मैं उसके लिए बहुत ही अर्जेंट फार्मूला लेकर आया हुआ हूँ और बहुत ही सिंपल, जिससे आपकी गाय का दूध पर्याप्त मात्रा में बढ़ेगा यदि आप उसका समय से प्रयोग कर लें तो। तो सबसे पहले नंबर, जैसे ही आपकी गाय की प्रेगनेंसी होती है उस समय आपको फार्मूला का प्रयोग करना है। और मैं आज ज़्यादा बात नहीं करूंगा, बल्कि डायरेक्ट आपको प्रैक्टिकल की तरफ लेकर चल रहा हूं। प्रैक्टिकल करके स्वयं ही बताऊंगा किस तरीके से कौन सा फार्मूला प्रयोग करना है। तो चलते हैं। देखिए, ये अजवाइन में धुआं निकलने लगा, ये अच्छी तरीक़ा से फ्राई हो चुकी है। देखिए, ये फ्राई हो चुकी, धुआं निकलने लगा। अब इसको हम किसी में कर लेते हैं। अब इसमें हमें जीरा डालना है, जीरा। देखिए दोस्तों, ये जीरा जो है बिल्कुल फ्राई हो चुका है। ये देखिए, ये भुन गया है अच्छी तरीक़ा से। अब हम इसे किसी बर्तन में कर ले रहे हैं। देखिए दोस्तों, ये भुना हुआ जीरा और अजवाइन मैं पीस रहा हूँ सिलबट्टा से। देखिए दोस्तों, ये काफ़ी बारीक होकर के पिस गया है और इसे हम इस तरीक़ा से ये निकाल लिया। इसमें हम 100 ग्राम हल्दी डाले रहे, 100 ग्राम हल्दी ये देखिए डाल दी मैंने इसमें। ये देखिए पिसी हुई सौंठ है, ये करीब करीब हम 100 ग्राम डाले ले रहे हैं। और दोस्तों, ये हमारा 400 ग्राम के करीब मटेरियल तैयार हो चुका है। अब हम अपनी गाय के सुविधा के अनुसार इसमें करीब करीब 3 किलो गुड़ मिलाएंगे। गुड़ अच्छी तरीक़ा से फोड़ लेंगे, उसमें मिला लेंगे। मिलाने के बाद उसके लड्डू बना लेंगे। लड्डू बनाने के बाद में करीब करीब 2 से लेकर 250 ग्राम तक लड्डू पर डे शाम को हम गाय को खिलाएंगे।
बाई चांस हमारी गाय लड्डू नहीं खाना चाहती है तो हम इसी जो भी हमारा पाउडर ये तैयार हुआ है, इसी पाउडर को हम दो तीन किलो गुड़ के साथ में, तीन किलो गुड़ के साथ में पका लेंगे लिक्विड, जिसको हम हरीरा भी बोलते हैं। एक तरह चाहे इसे आप हलवा भी कह सकते हैं। करीब करीब आधा घंटे तक हम पकाएंगे, गैस पर या चूल्हे पर जैसे चाहेंगे पकाएंगे। एक लिक्विड तैयार कर लेंगे तीन किलो गुड़ के साथ में। उसमें से ढाई सौ ग्राम हम पर डे अपनी गाय को खिलाएंगे, वो भी शाम को। ये खिलाने के बाद में हमें पानी नहीं पिलाना है। यदि हमें अधिक दूध अपनी गाय से पर्याप्त मात्रा में दूध प्राप्त करना है तो उसके लिए शुरुआत से जब अब प्रसव हुआ हो गाय का, गाय ने बच्चा दिया हो, उस समय से लेकर लगातार पंद्रह दिन तक हमें ये खिलाना पड़ता है। इससे क्या होता है, गाय के पेट की सफाई हो जाती है अच्छी तरीक़ा से। पैंतालीस से साठ दिन में दोबारा हीट पर आकर के एआई कराने पर गर्भ धारण कर जाती एक बार में, और लास्ट पीक पॉइंट तक जो भी होती है पूरी मात्रा में गाय दूध देती है। ये देखो दोस्तों, मैंने केवल दो लड्डू बना लिए हैं अपनी गाय को खिलाने के लिए। हम इससे प्रैक्टिकल कर लेंगे कि हमारी गाय वास्तव में इस प्रकार के लड्डू खा लेगी या नहीं खा लेगी। यदि ये लड्डू नहीं खाती है तो फिर हम इसको कढ़ाई में पानी डाल करके पका लेंगे। उसके बाद शाम को डेली रख दिया करेंगे थोड़ा बहुत, और वो अपनी इच्छा अनुसार खा लिया करेगी। आपने ये फार्मूला देख लिया। इस प्रकार से आप अपने पशुओं को जितनी भी मैंने सामग्री बताई है उस सामग्री को प्रयोग में लेते रहिएगा। आप अंत तक यदि आप समझ लीजिए कि आठ महीने तक आपकी गाय दूध देती है तो आठ महीने तक पूरा दूध देगी, यदि आप इस तरीके से नियम को फॉलो करेंगे तो। और यदि इन केस ऑफ फ्यूचर आपके पशुओं को किसी भी प्रकार की कोई परेशानी होती है तो उस कंडीशन में हमारा ये नंबर स्क्रीन पर चल रहा है। इस नंबर पर आप 24 घंटे में किसी भी टाइम पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने पशुओं की बीमारी बता सकते हैं, जिससे हम आपके लिए एक नया वीडियो बना करके प्रोवाइड कराएंगे और आपकी समस्या का समाधान होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे हमारी अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और फिर मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय राम जी की।